हुआ है गाइज असलाम लेकूम वेलकम बैक टो मैं चैनल कैसे हैं आप सब आप सब अच्छे होंगे हम सब भी ठीक ठाक है तो आज का मेरा व्लॉग और रेसिपी दोनों है तो मैं बना रही थी अफगानी ओमलेट वह भी मेरे स्टाइल में तो चलिए वीडियो स्टाइट करते हैं एक बड़े पैन के अंदर हमें 3 से 4 टेबल स्पून ओयल एड़ करना है उसके बाद एक अपने करना है थोड़ा ही सॉक्ट करना है उसके बाद हमें एक कटा हुआ प्याद कर देना है उसे भी अच्छे से हमें तेल के अंदर प्राइ करना है यह वाली रेसिपी को आप ब्रेकफास्स में जरूर ट्राय करिएगा बहुत ही हैल्दी भी होती है और बच्चों के लि चौप करके एड़ कर दूनी इसको भी हमने तेल में अच्छे से प्राइब करना है इसी के साथ हमने नमक भी एड़ कर देना है अपने टेस्ट के हिसाब से एड़ करना है और नमक हम इसके लिए एड़ कर देते हैं जल्दी टमाटर के साथ ही एड़ करना होता है क्योंकि य एक पेपर पाउडर एड़ कर रहे हूं हाफ टीस्पून तक हाफ टीस्पून तक रेड़ चिली पाउडर और फिर उसके बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे जादा मसाले इसमें पढ़ते नहीं हैं बस दो से तीन मसालों में ये बहुत ही जबरदस्ती रेसिपी तैयार हो जाती है इन सब चिज़ों को अच्छे से पकाने के बाद 2-3 मिनटट तक हमें इसे پ्राई करते रहना है और पकाना है अच्छे से उसके बाद फिर हमें क्या करना है यह जैसे मैंने यह गोल पूरा बना लिया है ना एक प्लेट के जैसा शेप में तो इसे इस तरीके से बना दें फिर उसके बाद देन हमें इसके उपर ना अंडे फोड कर डालने हैं अंडे एकदम प्रॉप्रली बढ़ने चाहिए मेरा दो एकदम बराबर इसके उपर हुआ है और तीसरा वाला है वो बह गया है तो उसके लिए सौरी जल्दी-जल्दी मेती और बचों को भी चाहिए था बस में रेसिपी मेने का बन जाएगी फटा-फट आप लोगों से भी शेयर कर दोंगी वैसे हर बार का क्या होता है ना कि रहेगा तो देखने में भी बहुत ही अच्छा लगेगा और खाने में बहुत अच्छा होगा अंडे डालने के बाद मैंने उसको ढख कर दो मिनिट तक रख दिया उसके बाद मैं ब्लैक पैपर पावडर उसके उपर दो पिंच कर रही हूं और थोड़ा सा नमक भी उसके पर अपने टेस्क के हिसाब से आप एड़ करें और फिर उसके उपर आप हरा दनिया एड़ करें खटा हुआ और फिर उसके उपर आप हरी मिर्च एड़ कर दें पांच मिनट तक इसे ढखकर रख दें और बीच बीच में आप चेक करते रहें कि आलू गल गए हैं या नहीं तो मैंने चूरी से इसे थोड़ा सा दबा कर देखा तो आलू थोड़ा सा रह गया था उसके बाद कर मैंने उसे दो मिनट के लिए ढखकर रख दिया तो जी अब यहाँ पर अंडे पक चुके हैं देखिए बिल्कुल भी छूरी के अंदर कुछ भी नहीं आ रहा है अंडे की जर्दी तो समझ दिए अंडे पक चुके हैं बहुत ही अच्छी तरीके से और आलू भी एक दम अच्छे से गल गए थे इसे आप ऐसे ही खा सकते है सर्फ कर सकते हैं और रोटियो के साथ में खबुस के साथ में जिसके साथ चाहें आपकी मर्जियों आप सर्फ करें जुमा की बाद हम लोग निकल गए दमाम और मैंने वीडियो थोड़ा सा देर में शूट करना शुरू किया क्योंकि फिर टाइम नहीं हो पाता है जब बाह लेडिस मार्केट है तो काफी बड़ा है यहां पर मैंने बहुत पहले मैंने यहां से वाश ली थी जो बहुत ही अच्छी आज तक चल रही है तो सारी मार्केट में हर तरह के समान होते ही हैं लेकिन यह वाली जो मार्केट है यह लेडिस मार्केट के नाम से ही फेमस है और यहां पर भी बहुत सी ऐसे चीजे होती हैं जो अच्छे प्राइज में मिल जाती हैं तो यहां पर भी काफी डिफरेंट डिफरेंट चीजे यहां पर अवलेबल हैं आप जा सकते हैं यहां पर शॉपिंग करने कि सब मार्किट अगर घूमना है तो रात की टैम पर याप घूमिये इतनी प्यारी लाइटिंग अगरा हुई थी तो इतना अच्छा लग रहा था तो मैंने सोचा जब मैंने इसके लाइटिंग अगरा देखी ना तो मैंने का चली आप शूट कर लेते हैं बहुत प्यारा और जैसे फाइरियाल एमेजान है और भी मैंने फाइरियाल की शायद वीडियो लोड की है तो उसी तरीके से ये भी एक फाइरियाल की शॉप है ग्रेट एरिया यहां पर भी आप जरूर विजिट करें कर्कें कर दो करें एमेजर और बाट लितार हैं पर वह टाहतं है तो जी इसका हमने अंदर का विजिट आप लोगों को नहीं कराया आप लोगों को अगर इसकी अंदर की वीडियो चाहिए यहाँ स्वैकत एरिये की तो आप जरूर मुझे कमेंट करें तो इंशाला नेक्स टाइम अंदर भी मैं स्वैकत में जाऊंगी और आप लोगों से शेर करूँगी इसकी वीडियो हमें कहीं और जाना था इसलिए हमने इसकी वीडियो अंदर की शूट नहीं की और यह काफी बड़े एरिये में था लगबग एक नमबर गेट से लेका चालिस नमबर गेट तक था और हम इसके गोल-गोल यह तें में पूरा घों ही रहते बस वीडियो बनाना था हमने तो पूरा घों रहते वाकई बहुत प्यारा था तो हमें गेना था रेड टैक तो रेड टैक यहां से थोड़ा सा दूर पर था हमने रस्ते मेंी देखा था वहाँ पर हमें न शूज देना था बच्चों के लिए लाइटिंग वाले बहुत पहले मैंने आयत के लिए लिये थे जो रेट टेक से ही लिया था अब वो मिल नहीं रहे हैं तो हमने पूसरे चलिए जहां पर भी रेट टेक दिख रहा हैं तो फायदा नहीं है लेने का वैसे आपको चाहिए तो आप ले लो लेकिन फिर आयत ने मना कर दिया कहती है मत लो बस हम वीडियो बना लेंगे तो देखी कितना प्यारा लग रहा है उसके उपर और कितना फणी है मैंने जब देखा ना तो मुझे बहुत हसी आई और वहीं रेड टेक के पास ही ये कुछ बच्चों का एरिया था खेलने का और कुछ उसमें गेम्स वगरा भी थे तो हम लोग वहाँ पर गए आयत को लेकर अन्नू को लेकर आयत तो मेरी बहुत खुश हुई उसको बहुत ही मज़े आए और आयाना तो खैर सोकर उठी थी उनका मूड सही नहीं था इसलिए बहुत रो रही थी हो पो चैया थे जनका खुश हुआ को लेकर ओाइबा हम खुश है जङ्वला गुमार को लेकर यरे पाइबा हुआ हुआ को भी हुआ है आयाना इसमें फर्स टाइम गई थी ये बॉल वाले में तो इसमें जब हो गई है ना तो बैलेंस बराबर कर नहीं पा रही थी और आयाना उसको देखकर इतना खुश हो रही थी इतना हस रही थी माशारला माशारला जैसे ही आयत उसके अंदर गई है ना बस गिरना चालू जब हुई है आयाना की हसी रुकी नहीं रही थी और बच्चों को देखकर बस मुझे भी हसी आ रही थी माशारला आयाना बहुत हस रही थी माशारला फिर देरे देरे करके आयत ने बैलेंस बनाना शुरू कर दिया और देखिए कितना अच्छा आयत उसमें प्ले कर रही है तो यहां पर आयाना को ठंड लग रही है लेकिन आयाना जैकेट पहनने के लिए रेडी नहीं है प्लेश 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 देखिए कर दो चाशना आयता है पर पर यहां पर ना बच्चों को हाथ पर स्टैम देते हैं एक खंटे के लिए कि बच्चे बस एक खंटे के लिए यहां पर enjoy कर सकते हैं slide कर सकते हैं अनु को तो हम लोग दोनों ही थक गए कह कह के एनु जाओ बेटा आप भी चले जाओ आप भी मज़े करो लेकिन अनु तो जित की वज़े से वो कुछ भी नहीं सुन रही थी बस माशायल्ला आयत enjoy कर रही थी अलहमदेल्ला क्योंकि आयाना का mood सही नहीं था तो हमने आयत से कहा बेटा आप उसको छोड़ो जाने दो आपको enjoy करना आप अच्छे से enjoy करो और वहाँ पर slide करते करते एक आयत की friend बन गई देखिये आयत और वो दोनों आपस में बात कर रहे हैं तो बस दोनों की friendship हो गई वहीं पर ही दोनों की language अलग थी लेकिन तभी माशायल्ला आयत और वो दोनों आपस में बात कर रहे थे इशारों में बात कर रहते हैं और English में बात कर रहते हैं तो बस समझ आ गई थी दोनों को एक दूसरे की माशायल्ला कर दोनों काल बात कर रहे हैं लाई भात कर रहे हैं रहे हैं झा 파 रहा होज की माशे ओता हैं जो कि रहाँ कि पन Tucson लूससा खिक Ihre हैं कि रहे हैं भी बात कर रहे हैं बाल झाल सब्सक्राइब करें करें टाइम हो गया है और ये भी जाकर आयाना को लेकर गाड़ी में बैट गहते तो मैंने आयत को लिया और फिर हम बाहर निकल गए थे तो बाहर जब निकलने लगे तो सामने की तरफ एक्जिबिशन वगरा भी लगी हुई थी और लाइफ शो भी हो रहा था तो बस यही दे और अब बस हम जा रहे हैं जी घर पर अगर मेरी वीडियो आप लोग को पसंद आई है तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें अपनी प्रेमली प्रेंट में तो फिर मिलती हूं नेक्स वीडियो में इंशाला एक नए व्लॉग के साथ एक नई रेसिपी के सा इंशाला अला हाफीज टेक केर बाई